नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Knowledge In Hindi. और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, अगर आपके पास भी है कोई सा भी एम आई का फ़ोन, कोई सा भी मॉडल हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, और आप उसमें कनेक्ट करना चाहते हैं ओटीजी, यानी कि ओटीजी से कोई पेन ड्राइव, कोई कार्ड रीडर या माउस कनेक्ट करना चाहते हैं, तो मैं आपको बताऊंगा कि एम आई के फ़ोन में ओटीजी कैसे कनेक्ट करें। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे एम आई के फ़ोन में कोई भी एक्स्ट्रा सेटिंग नहीं करनी होती है, डायरेक्ट ओटीजी चल जाती है। सबसे पहले आपको चाहिए आपका ओटीजी, जो आप ओटीजी बाज़ार से ख़रीद के लाए हो या आपके पास पहले से ही है। मेरे पास कुछ इस तरीके का है, शायद आपका अलग होगा, आपका शायद तार वाला होगा या अलग हो सकता है। तो पहले ओटीजी लगा लीजिए। ओटीजी लगाने के बाद यहाँ पे आपको कोई और सेटिंग नहीं करनी है। अगर आप माउस लगाना चाहते हैं तो माउस का यूएसबी वाला जो हिस्सा है वो लीजिए और कनेक्ट कर दीजिए। तो हम लगाते हैं इसको, थोड़ा सा वेट करते हैं और यहाँ पे हमारा माउस में जो लाइट है वो आ गई है और हमारा माउस का कर्सर भी आ गया है। पर अगर आप मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव लगाना चाहते हैं तो कैसे करना है मैं बताता हूँ। तो एग्जाम्पल के लिए मेरे पास कार्ड रीडर है, आप दोनों चीज़ एक ही तरीके से काम करती है। अपना पेन ड्राइव या कार्ड रीडर ऐसे करके लगाइए, इसके अंदर लाइट जल जाएगी। अगर आपका पेन ड्राइव है तो लाइट नहीं जलेगी। फिर आपको अपने फाइल मैनेजर या माई फाइल्स में आना है, जहाँ पे सारे फोल्डर आते हैं। ऊपर की तरफ आपको मिल जाएगा यहाँ पे यूएसबी स्टोरेज कनेक्टेड, वरना ऊपर की तरफ से आपको एक नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा यहाँ पे यूएसबी ड्राइव नाम से। तो आप देख सकते हैं, इस पर टच करके आप डायरेक्ट इसका फोल्डर ओपन कर सकते हैं, इसके अंदर जो भी फाइल है उसे ओपन कर सकते हैं। वरना यूएसबी स्टोरेज कनेक्टेड पे टच करें और यहाँ पे जो भी फाइल इसके अंदर होगी वो आ जाएगी। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक ज़रूर करें।